हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग एंड उमीद करता हूं आप सब लोग बढ़िया होंगे एंड आइविश बढ़िया देना सो दोस्तों आज की जो वीडियो है अपन बनाने वाले हैं आई इस तूटी ऑईल की उपर देख सकते हैं यह तूटी ऑईल है एंड मैंने से इफट्स जान सकें कि हां भाई यह किस कदर मदब फायदे बन होता है एक फोर स्ट्रोग पाइक के लिए भी ठीक है तो वन बाई वन विजह से मैंने आपको बताया सबसे पहला तो आपके जो वाल्ब का जो डिपॉजिट होता है भाई उसको खतम कर देता है अकसर होता है बढ़े सखेए उसको भी काटतार है टीक है विए उनसे बचने का एक सोथा है जिससे कि आपके वाल्ब Chemistry बिकिशन भी बना रहेगा विपना रहे अगी समोध मीघि चलते हो यह चीज और आपको जाना है कि लिए तो आप इक पुडिया डलवा लो भाई आपका जो वाल्व काम है ऐसा स्मूठ काम करेंगा बहुती बढ़िया तो पहला रीजन तो होगे यह इसको डलवाने का ठीक है मैं खुद मतलब मैं तो बहुत बार यूस करें तो मैं सोच है से रिक्टेट कि वाई इसमें डाल के चला जाए और घुमा परादे विल्कुल जिससे कि इसमें टेंक में रस्ट नहीं पड़ेगा टेंक में अगर रस्ट पड़ गया तो ऐसा लंबा फटका पड़ेगा फिर यह आप भी जानते और अगर उसमें एफाई वाला टेंक है तो और भी ज्या कि वर टाइम यारी समय के सासाथ कोई भी चीज सेम नहीं रहती वह बिगड़ती ही बिगड़ती है लेकिन अगर आप उनके साथ तोड़ी सी प्रिकॉशन लेकर चलोगे न तो चीजें बहुत फायदे मन करेगी ठीक है तो यह फ्यूल इंजेक्टर को वाल गाइट को तो कर वाल को करता ही है सही बिल्कुल और लेकिन आपके साथ फ्यूल इंजेक्शन जहां जहां से जो पैट्रोल का फ्लो चलता रहेगा वहां वहां से उसको क्लीन करता हूँ चलेगा ऐसे बहुत से लोग इसका इस्तिमाल करते हैं जब वो लॉंग रूट पर निकलते हैं पैट्रोल के जो ऑक्टेन होते हैं उनको बढ़ा देता है आपने पैट्रोल पंप पर देखा होगा हाई ऑक्टेन फ्यूल मिलता है 93 ऑक्टेन 94 95 तो होता क्या उनमें ज्यादा होते है अच्छा जोलंशील होता है तो फ्यूल एडिटिव करता भी यह है इसमें डाल देगा इसमें डल जाता है तो वह थोड़ा सा हाई ओक्टेन हो जाता है और फिर वह कंबशन भढ़िया करने मदद करता है इसका भी थोड़ा सा मतलब कुछ इसी तरीके का काम है तो इसको आप लगवा सकते हैं फिर तो इसके और भी सारी में तड़े मतलब चेनलीव में डाल लो वह तो एक मतलब बेसिक सा एक चीज़ है लेकिन तीन में डीजन इससे रिलेटेड में तीन भईया मेरे यहीं है इसका एक और बेनेफिट जो मैं आपको बताना चाहूंगा यह तरीके से आपके जो एंजिन के अंदर की जो मतलब जो क्लीनिंग प्रोसेस है उसको भी मदद ऑगर कोई बनानिके को अब क्या बोलते हैं यहा जो आजक्कर लिकंत के और यह अब रोंकि और अधन के और को अब कर सकते हैं एस में चिपड़ेजिट में कर गड़िया है इसमें लूबरिगेशन वह रही है इतनी तो मतलब अच्छे खासे एंजिन और पर कभी कभी नहीं हो पा दी ठीक है इसके लाब है इतना इसमें कुछ है नहीं है ठीक है तो मैं आपके की सामने इसमें डालता हूं और और मैंने इस तैंप अभी 500 विगा पेटो डलवार का वाई देख सकते हैं साथ है मेल की पोड़ी आए ठीक है तो इसमें अब डालते हैं तो उमीद करता हूं आपको वीडियो हेल्फुल रही होगी अगर हेल्फुल रही हो तो दोस्तों प्लीज मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और अगर कोई बंदा पहली बार आये तो भाई बेना सब्सक्राइब करें तो भाई चाहना मत जब तक कि लिए मिलते हैं आपको अगली वीडियो में टाटा